hello friends, मैं Devendra Arya आपका हार्दिक स्वागत करता हूं अपने चैनल Devendra Arya पर। जैसा कि आपको पता है, हमारा जो बोर्ड का टाइम टेबल है, बोर्ड एग्ज़ाम का, है ना, उसका जो शेड्यूल है वो भी चेंज हुआ है और जो पेपर है उसका पैटर्न भी चेंज हुआ है और साथ में आपका जो सिलेबस है वो भी रिड्यूस हुआ है। यानी कुल मिलाकर कोविड नाइन्टीन के कारण काफ़ी कुछ चेंज हो चुका है और इस कारण से आपके जो पेपर आएंगे वो पूरी तरह से बदले बदले से नज़र आएंगे, यानी कि बहुत ही अलग तरह से इस बार पेपर आने वाले हैं। और जैसे कि आप हाफ ईयरली एग्ज़ाम दे रहे हैं, उसमें भी आप देख रहे हैं टेंथ और जो ट्वेल्थ का जो पेपर का पैटर्न है वो पूरी तरह चेंज है, यानी उसमें objective type question से बहुत ज़्यादा है। तो आप objective type question जिस पेपर में ज़्यादा रहेंगे उस पेपर में आपको नंबर किस प्रकार ज़्यादा मिलेंगे, उसके लिए हम आपके लिए लेकर आए हैं, है ना, वीडियो। और वीडियो है आज का हमारा Wonderful World, यानी जो Wonderful World है ये अद्भुत संसार है। ये क्लास जो है ट्वेल्थ है उसका, है ना, लेसन फोर है, ठीक है, लेसन फोर इसका वीडियो आज हम करने वाले हैं। Class twelfth lesson four Wonderful World, यानी अद्भुत संसार, ठीक है। तो देखते हैं पहला हमारा क्वेश्चन क्या कहता है। पहला क्वेश्चन कहता है कि in the first stanza the poet describe the worlds. प्रथम स्टेंजा में यानी प्रथम पंक्तियों में कवि जो है वो संसार को डिस्क्राइब किस रूप में करता है, है ना, किस गुण की व्याख्या करता है यानी किस गुण का गुणगान करता है, तो उसकी ग्रेटनेस का करता है। सेकेंड क्वेश्चन है how does the poet address the earth in the third stanza. कवि जो है उसने थर्ड स्टेंजा में पृथ्वी को कैसे एड्रेस किया है, यानी किस प्रकार संबोधित किया है, तो पृथ्वी को फ्रेंडली कहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है हमारा थर्ड, और थर्ड क्वेश्चन बोलता है कि there is wonderful grass on the worlds. जो ये अद्भुत घास है ये संसार के कहाँ पर है, संसार के ब्रेस्ट पर है। ब्रेस्ट का अर्थ होता है छाती, और एक शब्द और आया है चेस्ट, चेस्ट का अर्थ होता है सीना, ठीक है। तो यहाँ पर हम संसार की छाती के ऊपर हरे हरी हरी घास के बारे में बताते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है आपका फोर, और फोर क्वेश्चन है the wonderful wind talks to itself. जो अद्भुत हवा है वो खुद से बात करती है। फाइव क्वेश्चन है the writer has mention the field of wheat. कवि ने किन खेतों को मेंशन किया है, है ना, किस फील्ड को मेंशन किया है इस कविता में, तो गेहूं के खेतों को मेंशन किया है। क्वेश्चन सिक्स पे चलते हैं। क्वेश्चन सिक्स हमारा बोलता है कि the poet of this poem, इस पोएम के पोइट कौन है? तो विलियम ब्राइटली रैंड्स। यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट हुआ है, लेकिन सही नाम क्या है उनका? विलियम ब्राइटली रैंड्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन सेवन है the adjective form of the word beauty. तो ब्यूटी की एडजेक्टिव फॉर्म होती है ब्यूटीफुल, यानी एडजेक्टिव ऐसे शब्दों को कहा जाता है जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं, उनको विशेषण कहते हैं। और ब्यूटीफुल शब्द एक लड़की की विशेषता बताता है कि लड़की सुंदर है, इसलिए ब्यूटीफुल वर्ड एक एडजेक्टिव है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन एट है हमारे पास में। क्वेश्चन एट क्या बोलता है? क्वेश्चन एट कहता है कि the opposite of the word bottom from the poem. इस पोएम में बॉटम एक शब्द आया है, उस बॉटम का जो है अपोजिट क्या होता है? तो बॉटम यानी बिल्कुल तली या नीचे, और टॉप यानी बिल्कुल ऊंचाई पर, तो टॉप शब्द उसका अपोजिट होता है। क्वेश्चन नाइन है the word that rhymes with tree in poem is. एक शब्द है, है ना, ट्री, तो ट्री जैसा ही राइम यानी समान ध्वनि वाला शब्द इस पोएम में, इस कविता में क्या है? तो मी आया है इसके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन टेन है आपके पास में। क्वेश्चन टेन कहता है हमें कि sound like a bird's wings moving rapidly. एक पक्षी के पंखों की जो आवाज़ होती है जब उसको उड़, उड़ना चाहता है और उनको जब वो है ना ऊपर नीचे करता है, तो उस ऊपर नीचे को हम हिंदी में बोलते हैं कि फड़फड़ाना, तो उस फड़फड़ाने को हम इंग्लिश में बोलते हैं वेयर, है ना, वेयर यानी कि फड़फड़ाना। आगे बढ़ते हैं, आपका क्वेश्चन है बी वाला, है ना, टेन क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं और बी वाला क्वेश्चन है, बी वाले क्वेश्चन में आपको क्या करना है, fill in the blanks with suitable words choosing from those given within brackets. Question को अच्छे समझिए, आपको पांच ब्रैकेट्स दिए हैं और पांच ही यहाँ पर वर्ड्स दिए हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, और एक दो तीन चार पाँच, इन पांचों में इन पांचों वर्ड्स को भरना है। तो हम भरेंगे, पहले उनके अर्थ हमको पता होना चाहिए थोड़े थोड़े, तो हम आसानी से भर पाएंगे। पहला हमारे पास में है सेंटेंस, पहला सेंटेंस क्या कहता है कि wonderful water is round the world. ये अद्भुत पानी इस दुनिया को है ना क्या किए हुए है, घेरे हुए हैं। जैसा कि आपको पता है कि दुनिया में बहुत ज़्यादा पानी है और जो ज़मीन है वो कम है, तो क्या किया है इसने, कर्ल्ड, ठीक है, कर्ल्ड यानी कि आसपास से घेरे हुए। सेकेंड है there is grass upon the world's breast. Breast यानी होता है, अभी हमने पढ़ा छाती, तो कैसा ग्रास है, है ना, इस दुनिया की छाती के ऊपर, तो वंडरफुल है ना, वंडरफुल यानी अद्भुत घास है। थर्ड है the wind the mills, तो हवा जो है वो मिल्स को क्या करती है, घुमाती है ना पवन चक्कियों को, तो वल्स, वल्स यानी घुमाना। फोर्थ है the wind talks to itself on the top of the हिल आएगा इसमें, ठीक है। यानी जो हवा है वो क्या करती है, अपने आप से पहाड़ी की चोटी पर बात करती है। और पांचवा सेंटेंस है the wonderful wind shakes the tree, ये अद्भुत हवा वृक्षों को भी हिलाती है, ठीक है। आया समझ में? I hope आपको ये बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। और आपको इसी प्रकार की इंटरेस्टिंग है ना और दिलचस्प वीडियो चाहिए आपकी जो नॉलेज को बढ़ाने में, आपके इंग्लिश के पैटर्न को सॉल्व करने में, इंग्लिश के पेपर को अच्छे से क्लियरली है ना आपको यदि करना है एग्ज़ाम में तो आपको चैनल सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इसमें इस चैनल में मैंने कुछ वीडियो बनाए हैं जो आपके लेसन्स के हिंदी एक्सप्लेनेशन भी आपको बताएंगे। तो आप यदि वहाँ पर जाएंगे और हिंदी एक्सप्लेनेशन देख लेंगे तो ये वाले जो objective type question है ना आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप फटाफट करते चले जाएंगे यदि आप लेसन को अच्छे से समझ पाएंगे तो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो यदि अच्छा लग रहा है तो वीडियो को आपको लाइक करना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है ताकि उनको भी जो है इसका फ़ायदा मिल सके। चलिए बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन है सी आपके पास में, राइट ट्रू और फॉल्स अगेंस्ट द सेंटेंस. आपको क्या करना है, ट्रू और फॉल्स लिखना है सेंटेंस के सामने। देखते हैं आपने कितना अच्छा लेसन को समझा था। तो the earth is friendly to man, पृथ्वी जो है वो इंसानों के लिए फ्रेंडली है, तो बिल्कुल है, तो ट्रू यानी कि टी लिखेंगे। Second, the poet at first feels that he is greater than the earth. क्या कवि पहले ही ये बता देता है कि वह इस पृथ्वी से महान है? नहीं बताता है। पहले तो वो सोचता है, कांप उठता है उसके बारे में सोच के, अपने आप को एक डॉट समझता है। तो हम इस पर क्या लिखेंगे, फॉल्स लिखेंगे, एफ लिखेंगे। थर्ड है a man is only a dot on earth. Yes, बिल्कुल सही है, तो हम यहाँ पर ट्रू लिखेंगे, यानी कि जो इंसान है वो इस पृथ्वी के ऊपर बिल्कुल एक डॉट की तरह, बिंदु की तरह है। फोर्थ है man can love and think but the earth can not. True है ना, इंसान सोच सकता है, प्रेम कर सकता है, लेकिन पृथ्वी ऐसा नहीं कर सकती। फाइव है major portion of the earth is surrounded with water. इस दुनिया का अधिकांश हिस्सा पानी से ढका हुआ है, बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ट्रू और फॉल्स भी हमारे हो गए, है ना, आप इसको भी अच्छे समझ गए होंगे। अब आगे का क्वेश्चन देखते हैं। आगे का क्वेश्चन क्या है आपको, क्वेश्चन डी है, और डी क्वेश्चन आपको क्या करना है, match the following words with their meaning. ये जो वर्ड्स हैं इनको उनके मीनिंग से इससे जोड़ना है। तो वर्ड है हमारे पास सबसे पहला तो वर्ल, ठीक है। तो वर्ल का अर्थ होता है कि किसी भी चीज़ को घुमाना, ठीक है। अभी हमने कहा था ना वर्ल्स the meals and पवन चक्कियों को घुमाती है, तो इसके लिए आएगा रोटेट, ठीक है। क्लीफ का अर्थ होता है कि ऐसी चट्टान जो जिसका सिरा नुकीला होता है, तो हाई स्पीड रॉक। ट्रेम्बल का अर्थ होता है कांपना, ठीक है। तो कांपने के लिए एक शब्द आया हमारे पास यहाँ पर शेक, ठीक है। शेक यानी कि हिल जाना या हिलाना।
ड्रेस्ड का अर्थ होता है उसके कपड़े, ठीक है, तो कपड़ों के लिए यहाँ पर क्लॉथड आया है, है ना, तो फोर लिख देंगे। कर्ल्ड का अर्थ होता है चारों ओर से, आसपास से, तो सराउंडेड, ये फाइव हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, आया समझ में आपको? आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन यहाँ पर दिए हैं आपको। Answer the following questions in one word और फ्रेज। आपको ये कुछ क्वेश्चन दिए हैं, इनको आपको एक शब्द में उत्तर देना है, एक फ्रेज में उत्तर देना है। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि who is the poet of this poem, इस कविता के कवि कौन है? तो आपको पता है, है ना, हमने पहले ही किया था कि कौन इसके पोएम जो है पोइट हैं, वो आपको करना है। सेकंड है who is greater than, who is greater the man और द अर्थ. इस दो चीज़ दी है आपको, मैन और अर्थ, इसमें से ग्रेटर कौन है, महान कौन है? तो आखिरी में क्या बताया है कि इंसान महान है क्योंकि वो प्रेम कर सकता है, सोच सकता है ना। थर्ड है which word has been used in the poem for island. Island के लिए क्या शब्द इस्तेमाल किया था, तो आप हिंदी एक्सप्लेनेशन जब देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप इन सबके आंसर दे देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन है, है ना, उनके एक वर्ड में या एक फ्रेज में आंसर आपको देना है। तो आप ये सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, है ना, और हिंदी का जो वीडियो है एक्सप्लेनेशन जो है इस लेसन का वो भी देखिए, साथ में ये भी देखिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। I hope आपको ये पूरा का पूरा वीडियो और पूरा का पूरा जो लेसन है, लेसन फोर, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप एग्जाम में कुछ भी गलती नहीं करेंगे, बिना गलती के आप फटाफट कर देंगे। तो फटाक से आप क्या कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो।